फ्रेंड्स, आज है 27 जुलाई 2020। तो आज की डेट से जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs बन सकते हैं वो सब हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं, पहला प्रश्न है, बीसीसीआई ने आईपीएल 2020 को कब से यूएई में आयोजित करने के लिए आधिकारिक घोषणा की है? ऑप्शन डी सही होगा इसका, उन-, 19 सितंबर से। एशिया कप और टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2020 रद्द होने के बाद इंडियन प्रीमियर लीग के रास्ते खुल गए थे। अब आईपीएल की तारीख की जानकारी भी सामने आ गई है, जो कि उनतीस, उन्नीस सितंबर है। 19 सितंबर से यह क्रिकेट लीग जो है यूएई में शुरू होगा। टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला जो है वो 8 नवंबर को खेला जाएगा। आईपीएल की फ्रेंचाइजियों को इस फार्मूले के बारे में अवगत कराया गया है। संभावना है कि अगले कुछ दिनों में होने वाली आईपीएल गवर्निंग काउंसिल में इसकी पुष्टि हो जाएगी। तो आगे बढ़ने से पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, इससे आगे आने वाले सारे वीडियोज और अपडेट्स आप तक पहुंचते रहें। दूसरा प्रश्न है, इनमें से किस राज्य सरकार ने कोरोना से मरने वाले व्यक्ति के परिजनों को आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है? ऑप्शन बी सही होगा, पांडिचेरी सरकार ने। पांडिचेरी सरकार ने हाल ही में करोड़ों, यहाँ पे मिसप्रिंट है, ये कोरोना है, पांडिचेरी सरकार ने हाल ही में कोरोना से मरने वाले व्यक्ति के परिजनों को, परिजनों को 1 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है। यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिएगा आप लोग, ये कोरोना है। पांडिचेरी केंद्र शासित प्रदेश है, यहाँ के उपराज्यपाल जो हैं वो किरण बेदी हैं। तीसरा प्रश्न है, विश्वनाथन आनंद को legends of chess online tournament में लगातार कौन सी बार शिकस्त का सामना करना पड़ा है? ऑप्शन सी सही होगा इसका, चौथी बार। लेजेंड्स ऑफ चेस ऑनलाइन शतरंज टूर्नामेंट में लगातार चौथी शिकस्त का सामना करना पड़ा है विश्वनाथन आनंद को। उन्होंने नीदरलैंड के अनीश गिरी, उन्हें नीदरलैंड के अनीश गिरी ने 3-2 से मात दी। पूर्व वर्ल्ड चैंपियन भारतीय खिलाड़ी और गिरी ने पहले 4 गेम ड्रा खेले, लेकिन नीदरलैंड के खिलाड़ी ने शुक्रवार को आर्मागेडोन गेम टाई ब्रेक में जीत हासिल की। चौथा प्रश्न है, दिवंगत अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की किस फिल्म को आईएमडीबी पर अब तक की सबसे बड़ी रेटिंग मिली है? ऑप्शन बी सही होगा इसका, दिल बेचारा को।
सुशांत सिंह राजपूत की आखिरी फ़िल्म दिल बेचारा 24 जुलाई को यानी कल शाम साढ़े सात बजे रिलीज़ हो गई। फ़िल्म रिलीज़ के बाद से फैंस की भावनाएँ उमड़ के सामने आ रही हैं। सोशल मीडिया से लेकर रेटिंग ऐप्स तक फैंस फ़िल्म को शिखर पर ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। फैंस की वजह से फ़िल्म ने आईएमडीबी रेटिंग पर भी आप अपना रिकॉर्ड बनाया। इस समय ऐसा, एक समय ऐसा आया जब फ़िल्म को 10 में से पूरे 10 रेटिंग मिली, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। पांचवा प्रश्न है, जियो मार्ट अपने लॉन्चिंग के दो महीने में कितने लाख डाउनलोडिंग का आंकड़ा पार कर लिया है? ऑप्शन ए होगा दस लाख। कोरोना के कारण लगाए गए लॉकडाउन के बाद ज़्यादातर व्यापारियों को व्यापार में घाटा हो रहा है। वहीं रोज़मर्रा और किराना के सामानों की ऑनलाइन बिक्री काफ़ी बढ़ने से लोग ऑनलाइन माध्यमों की ओर तेज़ी से बढ़ रहे हैं। हाल ही में रिलायंस जियो ने अपना किराना store platform Jio Mart launch किया था। जियो मार्ट ने लॉन्च होने के लगभग कुछ ही हफ़्ते के अंदर गूगल प्ले स्टोर पर एक मिलियन का आंकड़ा पार कर लिया है। ऐप को पहले गूगल के प्ले स्टोर पर और उसके कुछ दिनों बाद एप्पल के ऐप स्टोर पर भी लॉन्च किया गया था। छठा प्रश्न है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हाल ही में किस अभियान की शुरुआत की है? ऑप्शन ए सही होगा इसका, वृक्षारोपण अभियान की। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कोयला मंत्रालय के वृक्षारोपण अभियान 2020 का शुभारंभ किया। अमित शाह ने अपने आवास पर पौधारोपण कर इस अभियान की शुरुआत की। केंद्रीय गृह मंत्री ने इस मौके पर कोयला, खान एवं संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी की उपस्थिति में छह इको पार्क और पर्यटन स्थलों का उद्घाटन करते हुए कोयला लिग्नाइट भंडार वाले दस राज्यों के अड़तीस जिलों में 130 से अधिक स्थानों पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इस अभियान का शुभारंभ किया। अमित शाह ने कहा कि कोयला मंत्रालय वृक्षारोपण अभियान से इन 130 से अधिक स्थानों पर 6 लाख वृक्ष लगाएगा। इसके लिए मैं कोयला मंत्री श्री जोशी व उनके मंत्रालय को बधाई देता हूँ। सातवां प्रश्न है, छब्बीस जुलाई को पूरे भारत में कौन सा दिवस मनाया जाता है? ऑप्शन ए सही होगा, कारगिल विजय दिवस। कारगिल विजय दिवस स्वतंत्र भारत के सभी देशवासियों के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिवस है। भारत में प्रत्येक वर्ष 26 जुलाई को यह दिवस मनाया जाता है। इस दिन भारत और पाकिस्तान की सेनाओं के बीच वर्ष 1999 में कारगिल युद्ध हुआ था, जो लगभग 60 दिनों तक चला और 26 जुलाई के दिन उसका अंत हुआ और इसमें भारत विजयी हुआ था। आठवां प्रश्न है, इंग्लैंड क्रिकेट टीम का कौन सा खिलाड़ी सबसे कम बॉल पर हाफ़ सेंचुरी लगाने वाला पांचवां इंग्लैंड का बल्लेबाज बन गया है? ऑप्शन डी सही होगा, स्टुअर्ट ब्रॉड। स्टुअर्ट ब्रॉड ने इंग्लैंड की ओर से टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेज फिफ्टी मारने वाले तीसरे बल्लेबाज बन गए हैं। ब्रॉड ने इस मैच में तैंतीस गेंद पर अर्धशतक पूरा किया। बासठ रन की अपनी तेज तर्रार पारी के दौरान ब्रॉड ने 45 गेंद खेली।
इसी के साथ वह इंग्लैंड के पूर्व बल्लेबाज एलन लैम्ब और पूर्व हरफनमौला खिलाड़ी एंड्रू फ्लिंटॉफ के साथ सबसे तेज अर्धशतक जमाने के मामले में संयुक्त रूप से तीसरे स्थान पर आ गए हैं। नौवां प्रश्न है, निम्न में से किस देश के सरकारी परमाणु संस्थान आई नेक्स्ट में कार्य करने वाले नब्बे से ज़्यादा वैज्ञानिकों ने इस्तीफा दे दिया है? ऑप्शन सी सही होगा इसका, चीन के। चीन के सरकारी परमाणु संस्थान the Institute of Nuclear Energy Safety Technology I में काम करने वाले नब्बे से ज़्यादा वैज्ञानिकों ने इस्तीफा इस्तीफा दे दिया है, जिसके बाद घबराई सरकार ने इसे ब्रेन ड्रेन मानते हुए जांच के आदेश दिए हैं। इतनी बड़ी संख्या में वैज्ञानिकों के इस्तीफे के बाद इस संस्थान को चलाने के लिए बहुत कम साइंटिस्ट साइंटिस्ट बचे हैं। दसवां प्रश्न है, अमेरिका की प्रतिनिधि सभा ने चीन से किस देश के साथ तनाव कम करने की अपील संबंधी प्रस्ताव पारित किए हैं? ऑप्शन बी सही होगा, भारत। अमेरिकी प्रतिनिधि सभा ने एक द्विदलीय प्रस्ताव पारित किया है जिसमें चीन से अपील की गई है कि वह नियंत्रण रेखा के पास भारत के साथ शांतिपूर्ण तरीके से तनाव कम करें। इस प्रस्ताव को मंगलवार को पारित किए जाने से पहले प्रतिनिधि सभा ने राष्ट्रीय रक्षा प्राधिकरण अधिनियम में सर्वसम्मति से संशोधन पारित किया था। तो उम्मीद है आप सबको यह वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। धन्यवाद मित्रों।